करेंगे आजमगड़ और रामपुर के लोग सभा उप्चुनाव की आजमगड़ और रामपुर में आज उप्चुनाव के लिए मतदान होना है सुभा 7 बजे से शाम 6 बजे तक मतदान होगा आजमगड़ में लड़ाई बीजेपी के प्रत्याशी निरहवा की है लड़ाई स सामने आजम खान के करीबी और समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी आसिम राजा मैदान में हैं जी उत्तत लेश उत्राखन रामपुर और आजब गर लोकसवाज शेत्र के तमाम मतदाताओं से ये अपील करता है कि एक घंटे बाद जब मतदान शुरू हो तो पहले मतदान बाद में जल्पान वाली प्रक्रिया को जरूर अपनाएं वो अपने मतदिकार का प्रयोग जरूर करें स्वस्त लोकतंतर के लिए आपके शेत्र के विकास के लिए आपकी सहभागिदारी जरूरी है इसलिए अपनी जिम्मदारी निभाएं और हम अपनी जिम्मदारी शस्त है मतदाताओं का परसंटेज किस-किस जाती में कितना है और मैदान में कौन-कौन है जैसे आप देख रहे हैं कि आजमगड में जब आर पार्क की लडाई हो जाती है तो धरमेंद्र यादव अखिलेश यादव के चचेरे भाई हैं पहले भी सांसद रहे चुके हैं ले के लिए प्रादिक लिए किस तरीके से जो वोट की अपील है आखरी दौर में प्रचार के सीम योगी ने भी की कि अप्चिनाओं के लिए अपसे थोड़ी दिर के बाद में मतदान की प्रक्रिया कि शुरवात हो जाएगी मैं इस वक्त एक मतदान केंद्र पर हूँ जिसे सकी बूत का नाम दिया गया है दरसल सकी बूत हर विधान सबाब में एक एक पॉलिंग बूत बनाया गया है ताक बूत को सजाया गया है बाकदा बलोन से और टेंट लगाकर के फूलों के जरीए से इसकी सजावट की गई है हाला कि अभी वक्त है मतदान की प्रक्रिया के शुरवात में लेकिन यहां पर पूरी तरीकी के तयारिया कर ली गई है सेक्योटी के दस्ते यहां पर तैनात किये गये हैं खास तोर पर इस बूत की खास्यत ये है कि ऐसे तमाँ सक्रेवी बूत में सिर्फ और सीन अधिकारी से लेकर के दूसरी जोतमाम अधिकारी है वो सारे कि सारे महिला ही होंगी दरसल लोगसबा के उपचिनाओ को लेकर के भारती जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी में इस बार यहां पर टक्र देखने को मिल रही है 2019 की लोकसवादी चुनाओ की बात करें तो उस वक्त समाजवादी पार्टी आर एल डी और बियस पी का गड़बंदन था गरीब एक लाक से जादा वोटरों से आजम खान को जीत मिली थी मगर इस बार इस चुनाओं में बीजेपी और समाजवादी पार्टी आमने साब में हैं बीएस पी और कॉंग्रिस ने अपने प्रत्याशी नहीं उता रहे हैं और समाजवादी पार्टी का किसी पार्टी से गटबंदन नहीं है अब देखना ये होगा कि इस पूरी प्रक्रिया के बाद में जब नतीजे आएंगे तो किसकी पक्ष में जाएंगे हाला कि आज का दिन बहुत महत्पूर रहने वाला है करीब 55 फीसद आबादी इस रामपुर की लोकसवा सीट में मुसल्मानों की है 45 फीसदी जो नौन मुसलिम्स की है लेकिन रामपुर के शेहर की अगर बात करूं तो यहां पर 60 फीसद से जादा मुसल्मानों की आबादी है 10 बार से जादा यहां से आजम खान विधायक रहे है लेकिन क्या इस बार समाजवादे पार्टी के परत्याशी भारतिय जनता पार्टी के परत्याशी को चुनोती दे रहे हैं उसमें उनको कामियाबी मिलेगी यह देखना बहुत महतपूर होगा रामपुर से कैमरेपरसन लेखराच के साथ जबार खान जी मीडिया